हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम कॉलम्स के बारे में जो हमारे पास IS code की रिकमेंडेशंस है उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आज की, ये वीडियो आप पूरा देखिए, इसके बाद आपको जो है कॉलम्स की रिकमेंडेशन जो है IS code में वो आपको पता चल जाएंगी और आप जो है पूरी कॉलम्स की रिकमेंडेशन आपको समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास पहले ही रिकमेंडेशन जो है, पहली रिकमेंडेशन है, अगर हमारे पास L effective, effective length of the column जो है वो three times least lateral dimension, least lateral dimension, least lateral dimension से कम है, अगर इफेक्टिव लेंथ हमारे पास थ्री टाइम्स लीस्ट लेटरल डायमेंशन से कम है तो उसे हम पेडस्टल कहते हैं, उसे हम पेडस्टल कहते हैं। पेडस्टल के बारे में मैंने आपको मिनिमम रीइंफोर्समेंट जो हम प्रोवाइड करते हैं वो भी मैंने आपको बताया था। तो ए एस टी मैंने आपको बताया था zero point one five gross area, gross area हम मिनिमम रीइंफोर्समेंट पेडस्टल में प्रोवाइड करते हैं। तो शायद आपको याद होगा, मैंने पीछे रिकमेंडेशंस में बताया हुआ है। तो अब आ जाते हैं लीस्ट लेटरल डायमेंशन क्या होता है। अगर हमारे पास ये कॉलम का जो टॉप व्यू है या फिर क्रॉस सेक्शन में कॉलम का ये दिखा रहा हूँ, अगर ये 200 mm है और ये वाला 300 mm है तो हम लीस्ट लेटरल डायमेंशन क्या होता है हमारे पास 200 mm आ जाएगा हमारे पास लीस्ट लेटरल डायमेंशन। तो एल इफेक्टिव जो है वो थ्री टाइम्स 200 से कम अगर है, थ्री टाइम्स 200 से कम अगर है तो उसे हम क्या कहते हैं, पेडस्टल कहते हैं। तो उसे हम पेडस्टल कहते हैं। अब अगर हमारे पास लीस्ट इफेक्टिव लेंथ जो है वो greater than three times least lateral dimension से आ जाएगा, मतलब कि अगर हमारे पास इफेक्टिव लेंथ जो है वो थ्री टाइम्स 200 से ज़्यादा आ जाएगी तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कॉलम कहते हैं। तो इफेक्टिव लेंथ अगर three times least lateral dimension से कम है तो हमारे पास पेडस्टल होता है, और इफेक्टिव लेंथ अगर three times least lateral dimension से ज़्यादा है तो उसे हम कॉलम कहते हैं। तो ये होता है हमारे पास। इसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कॉलम जो है, कॉलम भी वर्टिकल कंप्रेशन मेंबर होता है, स्ट्रट भी कंप्रेशन मेंबर होता है और बूम भी जो हमारे पास है कंप्रेशन मेंबर होता है। लेकिन जो कॉलम होता है, कॉलम होता है वर्टिकल कंप्रेशन मेंबर। अगर प्रॉपर वर्टिकल हमारे पास एक कंप्रेशन मेंबर है उसे हम कॉलम कहते हैं। और अगर हमारे पास किसी भी इंक्लिनेशन पे हमारे पास कोई कंप्रेशन मेंबर है, कंप्रेसिव फोर्सेस ही इन पे लग रही है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम स्ट्रट कहते हैं, स्ट्रट कहते हैं। और ऐसे ही हमारे पास क्रेन में एक क्रेन जो हमारे पास होते हैं तो क्रेन में एक जो हमारे पास मेंबर होता है वो कंप्रेशन मेंबर होता है, उसे हम बूम कहते हैं। कंप्रेशन मेंबर होता है उसे हम बूम कहते हैं। तो ये चीज़ें आपको पूछी जाती है एग्जाम्स में, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर रखी है। तो कॉलम जो होता है vertical compression member, inclined compression member को हम स्ट्रट कहते हैं, और बूम जो है compression member in crane, crane में एक कंप्रेशन मेंबर होता है उसे हम बूम कहते हैं। तो अब आ जाते हैं हमारे पास, हमें जो है यहाँ पर लेमडा निकालना होता है। तो लेमडा आपको पता ही है किसे हम कहते हैं, लेमडा होता है हमारे पास स्लेंडरनेस रेशियो। तो स्लेंडरनेस रेशियो जो होता है ये होता है effective length upon least lateral dimension. तो इफेक्टिव लेंथ अगर आपको पता होगी, इफेक्टिव लेंथ हम कैसे निकालते हैं, हमारे पास डिफरेंट एंड कंडीशंस दी होती है तो उसके बेस पे हम इफेक्टिव लेंथ जो है वो निकालते हैं। इफेक्टिव लेंथ हम डिफरेंट एंड कंडीशंस पे निकालते हैं। तो हमारे पास लेमडा जो है स्लेंडरनेस रेशियो वो होता है L effective upon least lateral dimension. तो ये होता है हमारे पास लेमडा निकालने का तरीका, मतलब कि हमारे पास स्लेंडरनेस रेशियो निकालने का तरीका। अब हमें क्या याद रखना होता है, अगर हमारे पास स्लेंडरनेस रेशियो की वैल्यू जो है 12 से कम आ जाती है तो उसे हम शॉर्ट कॉलम कहते हैं। स्लेंडरनेस रेशियो की वैल्यू जो है 12 से कम आ जाती है तो उसे हम शॉर्ट कॉलम कहते हैं। और अगर हमारे पास स्लेंडरनेस रेशियो की लिमिट वैल्यू जो है वो 12 या 12 से ज़्यादा आ जाती है तो उसे हम लॉन्ग कॉलम कहते हैं। तो ये भी आपसे डिफरेंट रिकमेंडेशन पूछी जाती है, तो ये भी आपसे पूछी जाती है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास slenderness limit for the column. Column के लिए स्लेंडरनेस लिमिट हमारे पास क्या होती है, तो मैंने आपको बीम के लिए भी बताया था, एक मैंने आपको सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए बताया था, एक मैंने आपको कैंटिलीवर बीम के लिए बताया था। अगर आपको याद होगी तो मैंने आपको बीम सिंपली सपोर्टेड बीम के केस में बताया था सिक्सटी बी जो हमारे पास लेंथ होती है वो सिक्सटी बी या फिर two fifty B square by D होती है। और हमारे पास जो कैंटिलीवर बीम होती है, अगर मुझे ये प्रॉपरली याद है तो यहाँ पर लेंथ जो है वो greater than, should not be greater than twenty five B और hundred B square by D. तो ये रिकमेंडेशन मैंने आपको पिछले वाली वीडियोस में बताई थी। ये होती है स्लेंडरनेस लिमिट किसके लिए, सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए और ये कैंटिलीवर बीम के लिए। तो यहाँ पर हमारे पास कॉलम के लिए क्या होती है, तो कॉलम के लिए क्या होती है, जो लेंथ होती है वो होनी चाहिए हमारे पास 60 times least lateral dimension. Least lateral dimension मैंने आपको अभी बताया क्या होता है, और 100 टाइम्स बी स्क्वायर बाई डी। तो इन दोनों में से, इन दोनों से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए हमारे पास लेंथ ऑफ द कॉलम. तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास जो हमारे पास डिफरेंट एंड कंडीशंस होती है, तो उसके बेस पे हम इफेक्टिव लेंथ कैसे निकालते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं कि ये अगर हमारे पास कॉलम, हमारे पास यहाँ से यहाँ तक एक कॉलम है, तो इसकी लेंथ फॉर एग्जांपल एल है, एल है इसकी लेंथ, लेकिन इफेक्टिव लेंथ जो हम निकालते हैं, इफेक्टिव लेंथ हम एल के बराबर नहीं लेते हैं। वो डिपेंड करता है कि हमारे पास ये फिक्स्ड है, ये हिंज्ड है, कैसा बीम है हमारे पास, कॉलम है हमारे पास, तो उसके बेस पे हम इफेक्टिव लेंथ निकालते हैं। तो यहाँ पर कुछ रिकमेंडेशन दी है हमने, आपने देखा होगा कि हम जो है जब हम स्ट्रक्चर में, स्ट्रक्चर सॉम में जो है हम पढ़ते हैं कॉलम्स को, तो हमारे पास डिफरेंट कंडीशंस होती है। एक होता है अगर हमारे पास दोनों साइड से फिक्स्ड होता है बीम, तो हम जो है एल इफेक्टिव जो है वो एल नॉट बाई टू के बराबर लेते हैं। और अगर हमारे पास दोनों साइड से हिंजड होता है बीम, तो उसके केस में हम एल इफेक्टिव जो होते हैं वो एल नॉट के बराबर ही लेते हैं। और अगर हमारे पास एक साइड से फिक्स्ड होता है बीम और एक साइड से फ्री होता है, तो उसके केस में एल इफेक्टिव हम टू टाइम्स एल के बराबर लेते हैं। और अगर हमारे पास एक साइड से फिक्स्ड होता है बीम और कॉलम, सॉरी ये मैं कॉलम की बात कर रहा हूँ, बीम निकल रहा है मेरे मुंह से, तो यहाँ पर एक साइड से हिंजड होता है तो एल इफेक्टिव जो है हमारे पास L naught divide by under root two के बराबर होती है। तो ये वैल्यूज आपको ऑलरेडी याद ही होंगी क्योंकि हम सॉम में जो है, सॉम में ये चीज़ें पढ़ते हैं। लेकिन ये होती है थ्योरेटिकल वैल्यूज, ये थ्योरेटिकल वैल्यूज दी है, इनसे थोड़ा हट के होती है, थोड़ा बहुत हट, हट के होती है हमारे पास जो एक्चुअल वैल्यूज होती है, जो हमारे पास IS code की रिकमेंडेशन दी होती है। तो ये वैल्यूज जो है थोड़ा हट के जो वैल्यूज होती है, तो उन वैल्यूज के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अगर दोनों साइड से फिक्स्ड होता है तो हम जनरली लेते हैं एल नॉट बाई टू, मतलब कि zero point five times L naught. लेकिन जो एक्चुअल वैल्यू होती है, जो IS code ने रिकमेंड की है वैल्यू, वो होती है zero point six five L naught. तो ये आपको याद रखना है, ये थ्योरेटिकल वैल्यू है zero point five L naught, लेकिन हमारे पास जो एक्चुअल वैल्यू होती है IS code ने जो रिकमेंड की है वो ये वाली वैल्यू है zero point six five L naught. इसके बाद आ जाता है one end fixed and other end hinged. अगर हमारे पास एक एंड फिक्स्ड है और एक एंड हमारे पास हिंजड है तो हम क्या करते हैं, तो L naught by under root two होता है हमारे पास, L naught by under root two, तो उसको वो आ जाता है हमारे पास zero point seven L naught. लेकिन यहाँ पर जो है zero point eight L naught की वैल्यू दी है जो IS code ने दी हुई है। तो दोनों साइड से अगर हिंजड है, दोनों साइड से हिंजड है, तो एल इफेक्टिव हमारे पास एल नॉट के बराबर ही होती थी और IS code ने भी जो वैल्यू दी है वो एल नॉट के इक्वल ही दी हुई है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास अगर एक एंड फ्री है और एक एंड फिक्स्ड है, तो एक एंड फ्री और एक एंड फिक्स्ड, तो हमने थ्योरेटिकल वैल्यू जो है वो टू टाइम्स एल नॉट होती थी हमारे पास, लेकिन यहाँ पर IS code ने भी टू टाइम्स एल नॉट के बराबर ही दी हुई है। तो ये दो वैल्यूज जो है हिंजड वाली दो वैल्यूज, हिंजड और one end fixed and one end free जो है, ये दो वैल्यूज जो है वो सेम होती है, सिर्फ आपको ये दो वैल्यूज जो है याद रखनी है। तो ये होता है 0.5 एल नॉट जो थ्योरेटिकल होता है, लेकिन 0.65 एल नॉट होता है हमारे पास एक्चुअल वैल्यू। और अगर एक साइड फिक्स्ड है और एक साइड हिंजड है तो हमारे पास L naught divide by under root two होती है, जिसकी वैल्यू 0.7 एल नॉट के बराबर होती है, लेकिन हमारे पास IS code ने जो रिकमेंड की है वो 0.8 एल नॉट के इक्वल वैल्यू रिकमेंड की है। तो ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास मिनिमम इसेंट्रिसिटी। मिनिमम इसेंट्रिसिटी जो कॉलम के लिए हमारे पास दी हुई है, तो कॉलम के लिए आपको मिनिमम इसेंट्रिसिटी की वैल्यू आपको याद रखनी है। इसेंट्रिसिटी पहले मैं आपको ये बता दूं इसेंट्रिसिटी क्या होती है। ये अगर हमारे पास एक कॉलम है, ये हमारे पास एक कॉलम है, ये इसका मैं टॉप व्यू दिखा रहा हूँ। फॉर एग्जांपल हम लोड, लोड हमारे पास अगर एक्सियल लग रहा है, ये इसकी एक्सीज है, ये इसकी एक्सीज है, अगर प्रॉपर यहाँ पर लोड लगेगा तो उसे कहते हैं हम एक्सियल लोड, उसे कहते हैं हम ट्रूली एक्सियल लोड। लेकिन अगर हम लोड लगाएँगे थोड़ा इधर, अगर हम लोड लगाएँगे थोड़ा इधर, तो यहाँ से यहाँ तक ये जो डिस्टेंस है, लोड तक डिस्टेंस, सेंटर लाइन से लोड तक डिस्टेंस जो है, इसे हम इसेंट्रिसिटी कहते हैं। तो हम, हमें मैक्सिमम मिनिमम इसेंट्रिसिटी कितनी रखनी होती है, तो मिनिमम इसेंट्रिसिटी के लिए हमारे, हमारे पास वैल्यू होती है L naught by five hundred plus D by thirty. D जो है लीस्ट लेटरल डायमेंशन होता है, लीस्ट लेटरल डायमेंशन मैंने आपको पहले ही बता दिया होता क्या है। तो L naught divide by five hundred plus D by thirty जो होता है ये मिनिमम इसेंट्रिसिटी की वैल्यू होती है, या फिर ट्वेंटी एम एम, इन दोनों में से जो मिनिमम वैल्यू आ जाएगी उसे हम मिनिमम इसेंट्रिसिटी कहते हैं। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास मिनिमम एंड मैक्सिमम रीइंफोर्समेंट जो हम कॉलम में प्रोवाइड करते हैं। तो मिनिमम रीइंफोर्समेंट जो होता है वो 0.8% ऑफ ग्रॉस क्रॉस सेक्शनल एरिया आ जाता है, और मैक्सिमम रीइंफोर्समेंट जो है लैपिंग के केस में हम 4% प्रोवाइड करते हैं। अगर हमने लैपिंग नहीं प्रोवाइड की है तो उसके केस में हम क्या करते हैं, उसके केस में 6% हम जो है मिनिमम मैक्सिमम रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। तो ये वैल्यूज आपको याद रखनी है, मिनिमम 0.8% और मैक्सिमम जो है ये, ये 4% भी हो सकता है, 6% हो सकता है। अगर हमने लैपिंग नहीं प्रोवाइड की है, लैपिंग प्रोवाइड की है तो 4%, और अगर हमने लैपिंग नहीं प्रोवाइड की है तो 6%।
अब आ जाते हैं हमारे पास minimum diameter of the reinforcement in column. Column के केस में हम minimum diameter of the reinforcement जो है वो हम कितना प्रोवाइड करते हैं, 12 एम एम के डायमीटर डायमीटर के बार्स। मतलब कि हम जो कॉलम में रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे रीइंफोर्समेंट, ये हमें कम से कम 12 एम एम के बार प्रोवाइड करने होते हैं। मतलब कि हम कॉलम में 10 एम एम के डायमीटर के बार्स प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं, 8 एम एम डायमीटर के बार्स नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। इसके बाद आ जाता है हमारे पास शॉर्ट एक्सियली लोडेड कॉलम। तो शॉर्ट एक्सियली लोडेड कॉलम जो होता है उसके लिए फार्मूला क्या होता है, आपने दो, एक दो फार्मूले देखे होंगे जो लोड कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास फार्मूले होते हैं। तो हमारे पास दो फार्मूले होते हैं, 0.45 F C K A C plus 0.67 F Y A S C, और हमारे पास एक और फार्मूला होता है 0.45 F C K A C 0.75 F Y A S C. तो फार्मूले में ये जो वैल्यूज़ है ये वैल्यूज़ चेंज हो रही है, 0.4, 0.67 और यहाँ पर 0.45 और 0.75। तो बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि हमें कौन सा फार्मूला कहाँ पर यूज़ करना है। तो यहाँ पर अगर हमारे पास इसेंट्रिसिटी जो है 0.05 टाइम्स लीस्ट लेटरल डायमेंशन से कम है, मतलब कि इसेंट्रिसिटी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो इसके केस में हम ये वाला फार्मूला लगाते हैं 0.4 F C K A C plus 0.67 F Y A S C. तो यहाँ पर थोड़ा इसेंट्रिसिटी होती है, मतलब कि हम प्योरली एक्सियली लोडेड नहीं होता है, मतलब कि हम पूरा सेंटर पे, पूरा जो है हम सेंटर पे जो है लोड नहीं लगा रहे हैं। तो उसके केस में ये वाला फार्मूला यूज करना होता है for truly axially loaded column, मतलब कि अगर हम पूरा सेंटर पे लगाएँगे, इसेंट्रिसिटी जीरो रखेंगे, मतलब कि हम थोड़ा भी इधर उधर लोड नहीं लगाएँगे, पूरा सेंटर पे लोड लगाएँगे, तो उसके केस में हमारे पास इसेंट्रिसिटी जीरो होती है और फार्मूला हम कौन सा यूज करते हैं, 0.45 एफ सी के ए सी और 0.75 F Y A S C. तो ये फार्मूले दो आपको याद रखने हैं, ये जो है ट्रूली एक्सियली लोडेड कॉलम के लिए ये वाला फार्मूला हमारे पास आ जाता है। तो <clears throat> नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास short axially loaded column with helical reinforcement. आपको क्या पूछा जाता है, आपसे ये फार्मूला तो मुझे नहीं लगता पूछा, पूछा जाएगा, ये आपसे पूछा जाता है कि एक्सियली लोडेड कॉलम अगर हम हेलिकल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। हेलिकल रीइंफोर्समेंट पहले मैं आपको बता दूं, हेलिकल रीइंफोर्समेंट ये होता है अगर हमने कॉलम में सर्कुलर कॉलम है फॉर एग्जांपल हमारे पास, तो यहाँ पर अगर हम रीइंफोर्समेंट ऐसे प्रोवाइड करते हैं, ये इसको हम हेलिकल रीइंफोर्समेंट कहते हैं, मतलब कि ऐसे हमने जो है हेलिकल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड की है। तो हेलिकल रीइंफोर्समेंट अगर हम प्रोवाइड कर रहे हैं तो load carrying capacity of the column जो है वो 5% इंक्रीज हो जाती है।
ये वैल्यू आपसे पूछी जाती है कि अगर हम हेलिकल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर रहे हैं तो load carrying capacity of the column जो है वो 5% इंक्रीज हो रही है। इसीलिए मैंने 1.05 टाइम्स 0.4 F C K A C plus 0.67 F Y A S C, ये फार्मूला ऑलरेडी था लेकिन हमने 5% इसको इंक्रीज कर दिया है। तो ये आ जाता है हमारे पास अगर हम हेलिकल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ रिकमेंडेशन है हेलिकल रीइंफोर्समेंट के केस में, ये आपसे नहीं पूछी जाती है। तो अब आ जाते हैं next, nominal cover for column. Column के लिए जो नॉमिनल कवर होता है वो 40 एम एम का हम प्रोवाइड करते हैं, लेकिन अगर हमारे पास एग्रेसिव एनवायरनमेंट है तो वहाँ पर हम 75 एम एम का कवर भी प्रोवाइड करते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। If the dimensions of column are restricted to 200 mm, मतलब कि अगर हमारे पास कॉलम जो है वो 200 mm ही प्रोवाइड करना है, मतलब कि एक साइड उसका 200 mm ही प्रोवाइड करना है, वहाँ पर कुछ जो है डिज़ाइन की रिकमेंडेशंस होगी, तो वहाँ पर कवर हम 25 mm तक भी प्रोवाइड कर सकते हैं। और डायमीटर ऑफ बार जो है वो भी हम 12 mm से छोटा भी रख सकते हैं अगर हम 200 mm तक रिस्ट्रिक्ट किया गया है। Minimum number of bars in the column ये पूछा जाता है यहाँ पर। रेक्टेंगुलर कॉलम अगर हमारे पास होता है, अगर हमारे पास rectangular cross section of the column है तो हमें कम से कम चार रीइंफोर्समेंट बार्स हमें प्रोवाइड करने होते हैं। तो रेक्टेंगुलर कॉलम के केस में हमें चार बार्स प्रोवाइड करने होते हैं, और अगर हमारे पास एक सर्कुलर कॉलम है तो उसके केस में मिनिमम जो है कम से कम हमें छः बार्स प्रोवाइड करने होते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, रेक्टेंगुलर कॉलम के केस में चार बार्स प्रोवाइड करने होते हैं और सर्कुलर कॉलम के केस में हमारे पास सिक्स बार्स प्रोवाइड करने होते हैं। फिर आ जाता है maximum centre to centre spacing of the reinforcement, मतलब कि रीइंफोर्समेंट के बीच में हमें मैक्सिमम जो है स्पेसिंग कितनी रखनी होती है, 300 mm की स्पेसिंग मैक्सिमम रखनी होती है। रीइंफोर्समेंट इसमें 300 mm प्रोवाइड करना होता है। अब आ जाते हैं हमारे पास नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है लेटरल टाइज के बारे में है। लेटरल टाइज क्या होती है आपको, आपको मैं पहले बता दूं। लेटरल टाइज होती है अगर हमारे पास ये कॉलम है, ये हमने मेन रीइंफोर्समेंट बार्स इसमें डाले हुए हैं, मेन रीइंफोर्समेंट बार्स डाले हुए हैं, तो हम यहाँ पर लेटरल टाइज हम प्रोवाइड करते हैं ऐसे, जो हमारे पास होती है लेटरल टाइज, तो हम ऐसे प्रोवाइड करते हैं लेटरल टाइज। तो लेटरल टाइज किस डायमीटर की होनी चाहिए उसके बारे में रिकमेंडेशन है, कौन से डायमीटर की रिकमेंडेशन, डायमीटर की लेटरल टाइज हम प्रोवाइड करेंगे और स्पेसिंग जो है कितनी प्रोवाइड करेंगे लेटरल टाइज के बीच में। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि अगर हमें डायमीटर देखना है कि डायमीटर कौन सा हम प्रोवाइड करेंगे, तो उसके केस में लॉन्गिट्यूडनल डायमीटर डिवाइड बाय 4 या फिर 6 एम एम। तो ये क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल बार जो हमने प्रोवाइड किए हैं, ये वाले बार्स जो हम वर्टिकल बार्स प्रोवाइड करते हैं इनको लॉन्गिट्यूडनल बार्स प्रोवाइड कहते हैं। तो लॉन्गिट्यूडनल का डायमीटर डिवाइड बाय 4 करते हैं या फिर 6 एम एम प्रोवाइड करते हैं। तो इन दोनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो हम प्रोवाइड करते हैं diameter of the lateral ties. In ties का डायमीटर कितना होना चाहिए, या फिर या तो longitudinal diameter divide by four या फिर सिक्स एम एम, इन दोनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी उसी डायमीटर के हम ये लेटरल टाइज प्रोवाइड करते हैं। अब आ जाते हैं स्पेसिंग, कितनी दूरी पर हम इन दो, दो लेटरल टाइज को रखेंगे। तो इसके के, इसके केस में रिकमेंडेशन है, तीन वैल्यूज है निकालनी है आपको। एक तो है least lateral dimension, least lateral dimension, या फिर 16 times diameter of the main bar, 16 times diameter of the main bar और 300 एम एम। इन तीनों वैल्यूज में से जो मिनिमम वैल्यू होगी उसे ही हम पिच कहते हैं, पिच ऑफ लेटरल टाइज। तो लेटरल टाइज का पिच हम कितना रखते हैं, या तो लीस्ट लेटरल डायमेंशन या 16 times diameter of the main bar या फिर 300 एम एम। इन दोनों वैल्यूज में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, सॉरी मिनिमम वैल्यू होगी, वही हम पिच प्रोवाइड करेंगे। तो मैक्सिमम पिच आपसे पूछा जाए तो maximum pitch of the lateral ties जो होता है वो 300 एम एम होता है। तो मतलब कि इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास यहाँ पर pitch of the helical reinforcement, जो हम हेलिकल रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। अगर हम, मैंने अभी आपको बताया था हेलिकल रीइंफोर्समेंट क्या होता है, ये पिच जो होता है वो D C divide by six होता है। डी सी क्या है, होता है हमारे पास कोर डायमीटर। कोर डायमीटर होता है ये वाला जो अंदर वाला ये टोटल कॉलम है, तो इसको हम ग्रास डायमीटर कहते हैं बाहर से बाहर तक। और डी सी होता है कोर डायमीटर। तो कोर डायमीटर आपको याद रखना है, कोर डायमीटर जो है आउटर टू आउटर, मतलब कि ये जो अंदर वाला हेलिकल रीइंफोर्समेंट है उसके बाहर से उसके बाहर तक, इसको हम कोर डायमीटर कहते हैं। तो कोर डायमीटर डिवाइड बाय 6 या फिर 75 एम एम जो है हमें मिनिमम पिच प्रोवाइड करना होता है। और नेक्स्ट है हमारे पास पिच जो है वो 3 times diameter of the helical reinforcement या फिर 25 एम एम होना चाहिए। तो इन वैल्यूज में से जो है मैक्सिमम वैल्यू हमें, मिनिमम वैल्यू हमें प्रोवाइड करनी होती है एज पिच। तो ये आपको याद रखना होता है रिकमेंडेशन कॉलम्स के केस में। तो कॉलम्स के केस में आपको एक और रिकमेंडेशन याद रखनी है। लॉन्ग कॉलम के केस में हम जो है अगर हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड से कर रहे हैं तो हमारे पास लोड कैरिंग कैपेसिटी जो होती है C R sigma S C A S C plus sigma C C A C. तो ये होता है। यहाँ पर ये जो सी आर है इसको रिडक्शन फैक्टर कहा जाता है। अगर हमारे पास जो है लैम्डा की वैल्यू वो ग्रेटर देन 12 आ रही है, मतलब कि Then C R C R की वैल्यू हमारे पास 1.25 minus L effective divide by 48 B के इक्वल होती है। अगर हमारे पास स्लेंडरनेस रेशियो की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 40 आ रही है तो उसके केस में हमारे पास जो है 1.25 minus effective length upon 160 R minimum. तो ये जो होता है हमारे पास, ये होता है रिडक्शन फैक्टर निकालने के वैल्यूज। ये रिडक्शन फैक्टर एक दो दो बार मैंने एग्जाम्स में देखा था, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो ये होता है वर्किंग स्ट्रेस के केस में। लेकिन तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Civil Engineer FBH को। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video.